नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है pradeepchauhan और आप देख रहे हैं khabarhaat। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी। दोस्तों, kangana ranaut का बयान लगातार BJP के लिए मुश्किलात पैदा कर रहे हैं, ये तो आप सबको मालूम है। कल फिर एक ऐसा बयान kangana ranaut ने दिया कि जिसको लेके BJP को तुरंत लगा कि ये तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा, सफाई देनी पड़ गई और तुरंत BJP को kangana ranaut के उस बयान से किनारा करना पड़ गया।
तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर kangana ranaut जी, जो कि भाजपा की सांसद नेत्री हैं, उनका एक बयान तीन कृषि कानूनों को लेकर, जो कि पहले वापस लिए गए थे, चल रहा है। मैं बिल्कुल स्पष्टता से कहना चाहता हूं, ये बयान kangana ranaut जी का व्यक्तिगत बयान है एवं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ना kangana ranaut जी ऐसा कोई बयान देने के लिए अधिकृत हैं और ना ही उनका बयान जो पार्टी की सोच है तीन कृषि कानूनों को लेकर उसको दर्शाता है, इसलिए उस बयान का हम खंडन करते हैं।
नमस्ते दोस्तों, पिछले बीते कुछ दिनों में मीडिया ने मुझसे farmers लॉ पे कुछ सवाल किए और मैंने ये सुझाव दिया कि किसानों को farmers लॉ वापस लाने का प्रधानमंत्री जी से निवेदन करना चाहिए। मेरी इस बात से बहुत सारे लोग निराश हैं और डिसअपॉइंटेड हैं। जब farmers लॉ प्रपोज हुए थे तो हम बहुत सारे लोगों ने जो है उनका समर्थन किया था, लेकिन बड़ी ही संवेदनशीलता से और सहानुभूति से हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने वो लॉज जो थे वापस ले लिए थे। और ये हम सब कार्यकर्ताओं का कर्तव्य बनता है कि हम उनके शब्दों की गरिमा रखें। मुझे ये बात भी ध्यान रखनी होगी कि मैं अब एक कलाकार नहीं, भारतीय जनता पार्टी की कार्यकर्ता हूँ और मेरे ओपिनियंस अपने नहीं होने चाहिए, वो पार्टी का स्टैंड होना चाहिए। तो अगर मैंने अपने शब्दों से और अपनी सोच से किसी को डिसअपॉइंट किया है, मुझे खेद रहेगा। I take my words back. Thank you.
आपको मालूम है किसानों को लेकर जो तीन बिलों को लेकर kangana ranaut के बयान दिया है, इससे पहले भी kangana ranaut ने एक बयान दिया था जहां कहा था कि किसान आंदोलन के दौरान चीन, बांग्लादेश, अमेरिका का हाथ था, बला रेप के मामले हुए, पता नहीं क्या क्या बोला था। खैर छोड़िए, वो शब्दों को मैं दोहराना नहीं चाहता था, लेकिन उसने इतना नुकसान पहुंचाया BJP को हरियाणा में कि अभी भी उससे उबर नहीं पा रही। उसका नतीजा क्या हुआ? उसका नतीजा ये हुआ कि BJP ने kangana ranaut की फिल्म पर ब्रेक लगा दी।
अब kangana ranaut दोबारा ये बयान दे दिया, BJP को फिर पल्ला झाड़ना पड़ गया। पहले बयान पर जेपी नड्डा ने kangana ranaut को झाड़ लगाई, उसके बाद उनके बोलने पर पाबंदी लगाई, लेकिन kangana ranaut नहीं रुकी। आज फिर बयान दिया कल जो है, और BJP को फिर पल्ला झाड़ना पड़ गया। लेकिन सवाल मेरा ये नहीं कि kangana ranaut बयान दे रही है, तो मैं वीडियो कल बना चुका शाम को। मेरा सवाल ये है कि क्या ये kangana ranaut सच में इतनी नासमझ है कि इस तरह के उल्टे सीधे बयान दे रही है पार्टी के ना करने के बावजूद भी, या कहानी कुछ और है? मेरा ये मानना है कि kangana ranaut इतनी नासमझ तो नहीं है। जिस तरह के श्रूड पॉलिटिक्स वो कर रही हैं और जिस तरह की उनका जो राइज है BJP में, वो देखें तो नहीं लगता कि kangana ranaut बिना सोचे समझे ऐसे बयान दे रही है। एक आध बार हो सकता है दे दिया हो, लेकिन लगातार एक ही बयान को लेकर दोबारा वही गलती करे, ऐसी नहीं है। मुझे लगता है कि इसके पीछे kangana ranaut की बहुत सोची समझी रणनीति है, सोची समझी साजिश है। अब ये रणनीति BJP की भी हो सकती है और kangana की भी हो सकती है, दोनों ही चीजें। या तो kangana बिना BJP को बताए अपना पर्सनल उसके लिए रणनीति अपना रही है, या फिर BJP kangana के बहाने इस रणनीति को आगे कर रही है। अगर पहले उस पर परिदृश्य पे देखें कि kangana क्यों कर रही है इसको, तो मुझे ऐसा लगता है कि kangana के साथ जो चंडीगढ़ एयरपोर्ट पे सीआईएसएफ की उस महिला अधिकारी ने किया था, वो जख्म अभी भी kangana ranaut के दिल में हरा है। उस लेडी ने कहा था, उस सीआईएसएफ की लेडी ने, कि इस kangana ranaut ने प्रदर्शन पे बैठे किसानों के बारे में उल्टा सीधा कहा था, जिसमें उसकी माँ भी थी, उसके गुस्से में उसने थप्पड़ मारा था। तो kangana ranaut आज भी नहीं भूल पा रही है वो टीस, इसलिए आए दिन वो किसानों को बदनाम करने की कोशिश कर रही है, इसके एवज में चाहे उनकी पार्टी को क्यों ना नुकसान हो जाए। kangana ranaut को ऐसा लगता है कि जब तक किसानों के साथ कुछ ऐसा ना हो जाए जिससे उनके दिल को तसल्ली मिल जाए, तब तक वो इस जंग को जारी रखेंगी। अब इसके एवज में वो BJP का नुकसान करने के लिए भी तैयार हो रही हैं। इतनी डेस्परेशन या इतना जख्म उनको गहरा लगा है वो, और इसी एवज में चाह रही हैं, मुझे लगता है कि फिल्म क्यों रुकी। BJP के लोगों ने फिल्म ज़रूर देखी होगी, ऐसा नहीं है कि सिर्फ सेंसर बोर्ड के कहने पर ही उन्होंने रोक दिया। किसी ना किसी ने फिल्म ज़रूर देखी और उसमें ज़रूर सिखों को लेकर कुछ ऐसी बात है जो BJP को समझ में आ गया कि ये नुकसान करेगा ही करेगा, ना सिर्फ हरियाणा में बल्कि पंजाब में भी नुकसान करेगा और जहां जहां सिख है वहां वहां नुकसान करेगा।
और जाहिर सी बात है, प्रधानमंत्री को अभी यूएस टूर पे भी जाना था, यूएस कनाडा में भी बहुत सिख कम्युनिटी रहती है, तो इसलिए ये इस फिल्म को रोका गया। और वो जो एक खुंदक सिखों के खिलाफ या किसानों के खिलाफ kangana ranaut के दिल में है, वो शायद उसमें झलक रही थी। लेकिन kangana अपना बदला लेने के लिए आतुर हैं, इसलिए वो हर कीमत पर लगातार किसानों को नीचा दिखाने की कोशिश करती है। एक तो ये उनकी पर्सनल रणनीति, मुझे ऐसा लगता है, अपना पर्सनल एजेंडा सेटल करने में लगी हुई है। दूसरे एंगल से अगर सोचे तो ये भी लगता है कि कहीं ना कहीं kangana के जरिए BJP अपना कोई स्कोर सेटल करने की कोशिश करी या BJP इस मुद्दे को जिंदा रखना चाहती है जो तीन फार्म लॉज थे। दस साल में, दस क्या ग्यारहवां साल हो गया, कोई ऐसा कानून, कोई ऐसा कदम नहीं है जो इस सरकार ने उठाया हो Adani और अंबानी को फायदा पहुंचाने के लिए और वो पूरा ना हुआ हो। अपने देश में तो छोड़िए, विदेशों में भी इन दोनों लोगों को फायदों के लिए क्या क्या किया है ये हम सब जानते हैं। इस पर अगर डिस्कशन करेंगे तो एक बहुत लंबा वीडियो अलग ही बन जाएगा। कैसे विदेशों में जाके Adani को सारे कॉन्ट्रैक्ट मिल जाते हैं, प्रधानमंत्री पहले जाते हैं, उसके थोड़े दिनों बाद Adani जाते हैं और उन्हें कॉन्ट्रैक्ट मिल जाता है। तो जब देश तो छोड़िए, विदेशों में भी नाकामी नहीं मिली प्रधानमंत्री मोदी को, तो ये अकेला किसान बिल था जिसमें उन्हें नाकामी मिली, उन्हें पीछे हटना पड़ा। और ये किसान बिल के जो agricultural sector जो है वो Adani को बहुत दिनों से टारगेट में है, Adani और Adani के खास करके अंबानी के तो हो गई होगा, Adani के टारगेट में बहुत दिनों से।
पहले आपका रोल था, कश्मीर के सेब यहां से निकलते थे, आप बाकी हिंदुस्तान में बेचते हैं, भेजते थे। आज पूरी की पूरी सेब की इंडस्ट्री Adani के हाथ में है। हिमाचल का सेब Adani के हाथ में, जम्मू कश्मीर का सेब Adani के हाथ में। और यही हर, हर इंडस्ट्री में यही हो रहा है। एयरपोर्ट में जाते हैं Adani टैक्स, पोर्ट में जाओगे Adani टैक्स, मोबाइल फोन चलाओगे अंबानी टैक्स, सड़क पे चलोगे Adani टैक्स, अनाज में Adani टैक्स, सेना हथियार का प्रयोग करेगी Adani टैक्स, कारतूस Adani टैक्स, अग्निवीर Adani टैक्स। ये कब तक चलेगा?
तो क्या ये सरकार kangana ranaut जैसे नेताओं के जरिए इस मुद्दे को जिंदा रखना चाहती है और सही वक्त का इंतजार कर रही है कि एक ऐसा वक्त आए जब कोई चुनाव आसपास ना हो, ऐसा जिससे इम्पैक्ट पड़ता हो और दोबारा कुछ नए रूप में इन किसान बिलों को वापस लाया जाए और Adani को खुश किया जाए। और ये हो सकता है कि अभी ना हो, हो सकता है इस सरकार के चार साल, साढ़े चार साल होने के बाद हो। मतलब मोदी जी को जब लगे कि मेरी टर्म अब पूरी होने वाली है, मेरा टाटा बाय बाय होने ही वाला है, तो जाते जाते भी कुछ किया जा सकता है, एक लास्ट अटेम्प्ट Adani को इस एग्रीकल्चर सेक्टर में भी एंट्री देने के लिए, क्योंकि हॉर्टिकल्चर सेक्टर में Adani पहले ही घुस चुके हैं। वो हिमाचल वालों से पूछिए आप, कश्मीर वालों से पूछिए किस तरह से Adani सेबों की खरीद फरोख्त करता है सेब की। Agriculture sector में घुसाने के लिए ये सरकार एक अटेम्प्ट ज़रूर करेगी और करेगी। मुझे ऐसा लगता है कि ये मामला जो लग रहा है कि तीन बिल वापस हो गए और ख़त्म हो गया, ऐसा नहीं है। ये अभी मामला, ये चिंगारी दबी है, बुझी नहीं है। तो इसलिए हो सकता है कि kangana ranaut जैसे नेताओं के सहारे BJP इन मुद्दों को जिंदा रखने की कोशिश कर रही है, वरना अगर किसी नेता के बयान से इतना नुकसान हो रहा है पार्टी को, उसकी फिल्म रोकनी पड़ रही है और उसको दो दो बार लताड़ना पड़ रहा है, दो दो बार उनके बयान से किनारा करना पड़ रहा है, वो भी कुछ दिनों के, दो चार हफ्तों के गैप के अंदर अंदर, तो मोदी जी और शाह जी के राज में ऐसा नेता, ऐसा सांसद अभी भी जो है वो बना हुआ है, ये पॉसिबल लगता है आपको क्या? मुझे पॉसिबल नहीं लगता। कोई और इसकी जगह होता, कोई और मुद्दा होता तो शायद अब तक उसका इस्तीफा हो चुका होता या फिर उसे ऐसी लताड़ लग गई होती कि क्या ही कहने। तो दोनों एंगल से अगर आप देखते हैं तो आपको लगता है कि kangana ranaut के बयानों के पीछे की सच्चाई कुछ और है, दिख कुछ और या दिखाई कुछ और जा रही है। दिखाया ये जा रहा है कि kangana ranaut की डमनेस है, kangana ranaut की राजनीतिक नासमझ है जिसकी वजह से वो ऐसे बयान दे रही है। कुछ तो ये भी कह रहे हैं कि kangana ranaut की नाराज़गी है इस सरकार से भी बहुत नाराज़ हो गई है कि वो इस सरकार के लिए क्या कुछ नहीं कहा, उसने क्या कुछ नहीं किया, सांसदी भी बन गई, अपना सब कुछ लगा दिया और जिस फिल्म के लिए उस फिल्म को इस सरकार ने कैसे रोक दिया। kangana ranaut ने तो जानबूझ के इस फिल्म को डिले किया था कि लगा था कि चुनाव के बाद BJP सरकार आ गई, अब तो इमरजेंसी के खिलाफ है, कांग्रेस के खिलाफ फिल्म बनाई है, अब तो खूब चलेगी, खूब प्रमोट होगी, और उसी सरकार ने इस फिल्म को रुकवा दिया। एक सेक्शन ये भी है कि जो कह रहा है कि उस चीज़ का बदला kangana ranaut ले रही, लेकिन फिर मुझे ऐसा लगता है कि अगर kangana ranaut एक दिन कहती हैं कि किसानों के तीन बिल वापस आने चाहिए और साथ में वो ये भी कह रही हैं कि मुझे मालूम है ये कंट्रोवर्शियल हो सकता है, जब जानते बूझते भी वो दे रही हैं बयान, तो उसका मतलब है कि वो सोच समझ के दे रही हैं। और उससे ठीक एक दिन पहले वो एक और कंट्रोवर्शियल बयान देती हैं जब कहती हैं कि हिमाचल सरकार को अगर हम सांसद कोई केंद्र से पैसा लाते भी हैं तो वो मुख्यमंत्री के खाते में या सरकार के खाते में जाता है और सरकार के खाते से वो पैसा सीधा सोनिया गांधी के खाते में जाता है। जब इतना बड़ा एलिगेशन लगा रही है जिसपे उन्हें मालूम है कि इस पे डेफेमेशन केस होना ही होना है, उसके अगले ही दिन फिर अपनी सरकार के लिए गड्ढा खोदती है। तो ये इतना, इतनी ना समझ तो kangana ranaut नहीं है। खास करके वो शब्द जो उन्होंने बोला कि मुझे मालूम है ये कंट्रोवर्शियल हो सकता है, उसके बावजूद वो बोल रही है। तो ये चीज़ें जितनी सिंपल दिखाई जा रही है उतनी सिंपल है नहीं, इसके पीछे की कहानी दोनों है और मुझे दूसरी वाली ज़्यादा बेहतर लगती है। तो जो kangana का पर्सनल एजेंडा है वो तो है ही है, लेकिन मुझे जो दूसरी पॉसिबिलिटी जो किसानों के मुद्दे को, फार्म बिल को मुद्दे को ज़िंदा रखने की जो एक टैक्टिस है वो मुझे ज़्यादा लग रही है kangana ranaut के इन सब बयानों के पीछे की कहानी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में आप भी अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। नमस्कार।